लड़की को मैंने परमैन क्यों चुना? उसके पीछे क्या रीजन था? कभी जानने की कोशिश की है?
क्या क्या रीजन था बर्डमैन?
कुछ नहीं, बाई चांस तुम मिल गए।
गजब बेइज्जती है।
तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस YouTube channel anime DB L T E पे। तो यार मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ड्यू टू सम प्रॉब्लम्स मैं वीडियोस नहीं ला पाया था। और दोस्तों Perman Pako love story in the Bermuda triangle का ये लास्ट पार्ट है। अब इस सीज़न में तो मैंने सोचा नहीं था कि ऐसा होगा, but due to some problems ये सीज़न ऐसा बन रहा है। बट नेक्स्ट सीज़न को मैं थोड़ा सा और यूनिक करने की कोशिश करूँगा, because इसका एक नेक्स्ट सीज़न आने वाला है। और इसके बाद मैं एक और एक perman pako स्टोरी के ऊपर काम करने वाला हूँ, because इस स्टोरी को मैं अभी एंड कर रहा हूँ। हाँ, इसका सीज़न टू तो ज़रूर आएगा। और हाँ, ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं विथ शॉर्ट इंट्रो।
अपने दिल में देखो तो तुमको भी हमेशा दिखाई देगी, दिखाई देगी। एक ऐसी दुनिया जहाँ हो सपने पूरे, कहीं तो होगी। हेलीकॉप्टर। आसमां में उड़ के जाएंगे हम कहीं भी, और चाहे दूर कितना ही।
तो यार जब परमैन के दोस्तों को इलेक्ट्रिक शॉक लगता है तो उसके बाद हमें ये दिखाया जाता है कि सबसे पहले हमारे परमैन नंबर वन को होश आता है और हमारा परमैन नंबर वन यानी मित्सु को होश आता है। तो उसके बाद हमें ये दिखाया जाता है कि बाकी सारे परमैन के दोस्त सो रहे थे। पायान और बूबी फिर धीरे धीरे जागने लगते हैं और फिर वो दोनों परमैन को देखते हैं। और उसके बाद हमें ये दिखाया जाता है कि वो सब एक कैदी की तरह रह रहे थे और उन सबको बंदी बनाया गया था। तो यार ये बहुत अजीब बात है कि वो लोग परमैन्स हैं फिर भी वो मतलब कैद हो चुके थे। तो यार मतलब वो खुद भी सोच रहे थे कि यार ऐसा कैसे हो सकता है, हम तो पावरफुल है फिर भी मतलब अटलांटिक वालों ने हमको इस तरह से बंदी बना रखा था। तो फिर हमारा परमैन नंबर वन सोचता है कि चलो दीवार को तोड़ के हम भाग जाते हैं। पर फिर हमें ये दिखाया जाता है कि जब वो दीवार को तोड़ने की कोशिश कर रहे थे तब दीवार टूटने मतलब टूट ही नहीं रहा था। तो यार इसके पीछे क्या लॉजिक था वो भी मैं अभी बताऊंगा। तो यार ये हो रहा था क्योंकि अटलांटिक में किसी भी परमैन का मतलब पावर जो है वो ठीक से मतलब यूज़ नहीं हो पाएगा, क्योंकि उनका जो सिस्टम है वो अभी तक अपडेटेड नहीं है। अगर अपडेटेड होता तो वो अटलांटिक के दीवार भी इजीली तोड़ सकते थे। तो फिर हमें ये दिखाया जाता है कि हमारा परमैन नंबर वन यानी अपना मित्सुओ वो बहुत ट्राई कर रहे थे कि बर्डमैन के साथ उसका कांटेक्ट हो जाए, पर बर्डमैन के साथ भी उसका कांटेक्ट नहीं हो रहा था। उसके बाद वो फिर भी ट्राई करता मतलब जा रहा था, पर फिर भी नहीं हो रहा था। और फिर उसको मतलब धीरे धीरे याद आता है कि यार हमारे साथ तो मतलब सुमीरे थी, यानी सुमीरे का नाम तो वो नहीं जानता था, पर उसको याद है कि उसके साथ Pako थी। तो Pako को वो ढूँढने लगता है तो Pako मतलब <laughs> उसके साथ नहीं मिलती और बाकी दोस्त भी ढूँढने लगते हैं पर कहीं नहीं मिलती। तो वो सब सोचते हैं कि Pako को किसी और ने ले मतलब Pako को कोई और ले गया। तो यार वो अब और भी ज़्यादा डर जाते हैं। तो यार वो लोग अचानक से ये सोचते हैं कि चलो हम लोग इस चीज़ को और भी ज़्यादा ध्यान से सोचते हैं कि Pako कहाँ जा सकती है। और फिर परमैन बोलता है कि Pako तो हमारे साथ ही थी, तो वो कहीं तो और नहीं जाएगी, तो क्या उसको कोई और अब मतलब अफगा मतलब उसको कोई और ले गया? तो यार फिर परमैन बोलता है कि कैसे ढूंढे Pako को। और उसके बाद हमें ये दिखाया जाता है कि अपना परमैन एक ऐसा चीज़ सोचता है कि वो लोग मिलकर एक प्लान बनाते हैं और उसके बाद वो लोग मतलब अपने आप से मतलब बातें कर रहे थे और वो लोग पागलों की तरह हरकत कर रहे थे। उसके बाद एक मतलब जो वो लोग तो कैदी थे इसलिए एक जेलर भी आ गया था, मतलब उस जेल का जो जेलर था, तो वो आके बोलता है कि क्या हो गया तुम सबको, पागलों की तरह हरकत क्यों कर रहे हो? तो परमैन बोलता है कि मैं पागल हूँ, मैं पागल हूँ। तो यार उसके बाद बाकी सब भी हंसते हैं और बहुत अजीबो-गरीब हरकत करते हैं। तो यार उसके बाद वो जेलर है वो बोलता है कि क्या तुम सबको पानी चाहिए? तो यार वो परमैन बोलता है कि हाँ हाँ पानी लाओ पानी लाओ। तो उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जेलर अपने पास से एक मतलब वहाँ पर आ, कुछ अजीब तरह का जो मटकी होता है ना, वो लोग वहीं पे पानी रखते थे, बट वो थोड़ा सा यूनिक टेक्नोलॉजी का था। और उसके बाद हमें ये दिखाया जाता है कि परमैन को दिख जाता है उसकी जेब में, मतलब उस जेलर के जेब में एक चाबी था। तो मतलब पानी लेने में थोड़ा सा देर हो रहा था, तो उसके बाद परमैन ने भी दिमाग लगा के चाबी को अपने हाथों से मतलब वो ले गया। तो फिर वो जेलर ये बोलता है कि लो किसको पानी पीना है, मतलब कौन पानी पिएगा। और उस वक्त सब लोग ठीक भी हो चुके थे, मतलब सब लोग और ज़्यादा एक्टिंग नहीं कर रहे थे। तो यार उसके बाद हमें ये दिखाया जाता है कि परमैन और मतलब परमैन और उसके दोस्त ये मतलब प्लान कर लेते हैं कि वो जब जेलर जाएगा तब वो लोग चाबी खोल लेंगे। और उसके बाद हमें ये दिखाया जाता है कि परमैन जेल मतलब जेल का जो मतलब दरवाज़ा होता है जो जो भी हो, तो उसको खोल देता है और उसके बाद वो सब लोग निकल जाते हैं बाहर। और निकलने के बाद हमें ये दिखाया जाता है कि परमैन के सारे दोस्त और मतलब अपना परमैन के साथ वो सब लोग सुमीरे को ढूँढने लगते हैं। और फिर हमें दिखाया जाता है कि जेलर को भी पता चल जाता है कि वो सब लोग भाग गए। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि परमैन और उसके दोस्त राजा के महल के पास चले जाते हैं। और राजा के महल के पास जाने के बाद उसको एक चीज़ दिखता है कि वो जो बर्डमैन है, उन्होंने कॉल किया है परमैन को। और फिर फिर अपना परमैन बोलता है। फिर बर्डमैन ये बोलता है कि परमैन्स, मैं तुम्हारे लिए अपग्रेडेड सूट भेज रहा हूँ। और फिर सारे परमैन्स बोलते हैं कि आपको कैसे पता है कि हम कहाँ हैं? तो फिर बर्डमैन बोलता है कि मुझे पता है, मैंने तुम लोगों को ट्रेस कर दिया था और मैंने तुम लोगों को जब तुम लोग अंडर वाटर में जा रहे थे बरमुडा ट्रायंगल के पास, उस वक्त मैंने तुम्हारे तुम्हारे टी शर्ट्स पर कुछ चिप्स लगा दिए हैं। तो फिर हमें ये दिखाया जाता है कि परमैन के सूट्स चेंज हो जाते हैं और वो सूट्स इतने अपग्रेडेड रहते हैं ना कि मतलब सच में बहुत पावरफुल सूट्स थे। हर एक परमैन का सूट सबसे अच्छा था और शायद सुमीरे को भी मिल चुका होगा सूट। और उसके बाद पर मतलब परमैन ये देखता है कि यार सूट में क्या क्या पावर है और सबसे ज़्यादा पावर मतलब जिस सूट में था वो था अपना मेन परमैन का सूट। और उसके बाद परमैन सुमीरे को बचाना चाहता है और उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि सुमीरे एक राजा के साथ है रूम में। और फिर हमें ये दिखाया जाता है कि राजा सुमीरे का मास्क पहले ही खोल लेता है और राजा सुमीरे के पास आने की कोशिश करता है और वो राजा लगभग एटीन ईयर्स का था। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जब वो सुमीर के पास आने की कोशिश करता है तब परमैन एक पंच मारता है एकदम ज़ोर से, बहुत ज़ोर से, और राजा एकदम रूम से एकदम निकल के और एक रूम में चला आता है। और फिर वो सुमीरे को बोलता है कि क्या सुमीरे तुम ठीक हो? और फिर सुमीरे बोलती है कि हाँ मैं ठीक हूँ। तो फिर पर परमैन सुमीरे से पूछता है कि तुम यहाँ पे कैसे आई? और वो पूछते है कि, वो बोलती है कि परमैन मैं ही हूँ पाको। और ये बात सुनने के बाद परमैन बहुत शौक होता है, पर उस वक्त उसको लगता है कि अभी इस चीज़ का टाइम नहीं है और अभी वो सुमीरे को लेकर बाहर जाने की कोशिश करता है। और बाहर हमें ये दिखाया जाता है कि बहुत सारे गार्ड्स होते हैं और वो गार्ड बहुत ख़तरनाक होते हैं, पर परमैन अपने मतलब पावर से उन गार्ड्स को बहुत ज़ोर ज़ोर से मारने की कोशिश करता है और बहुत सारे गार्ड्स मर भी जाते हैं। और उसके बाद एक लास्ट गार्ड के साथ परमैन का बहुत ख़तरनाक फाइट होता है और उस फाइट के बाद हमें ये दिखाया जाता है कि परमैन और उसकी टीम फिर से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे थे और उसके बाद वो लोग अटलांटिक से तो निकल जाते हैं, पर वो बरमुडा ट्रायंगल में ही कहीं और मतलब चले जाते हैं। और फिर हमें ये दिखाया जाता है कि परमैन और उसकी टीम ये सोचती है कि अभी हम मतलब बरमूडा ट्रायंगल से हम लोग को निकलना ही पड़ेगा। और दोस्तों फिर वो लोग अपने घर की तरफ रवाना हो जाते हैं और फिर वो लोग चले जाते हैं अपने घर के पास और घर जाके सब लोग बहुत खुश रहते हैं। तो यार इस वाले स्टोरी पे इतना ही था। मैंने इस स्टोरी को जल्दी ख़त्म कर दिया because yes इस स्टोरी में मतलब ज़्यादा स्टोरी नहीं था और मैं एक अमेजिंग परमैन के स्टोरीज़ बनाने की कोशिश करूँगा। और अगर आप लोग भी चाहते हो आपका भी परमैन स्टोरीज़ मेरे चैनल पे आए तो यार कमेंट करके ज़रूर बताओ। और या फिर आप लोग मुझको at the rate anime D B L T I D में इंस्टाग्राम के मुझको आप लोग जल्दी जाओ और आपका स्टोरी भी दो। और अगर मुझे आपका स्टोरी अच्छा लगा तो यार मैं उस स्टोरी को अपने चैनल में मतलब बोलूँगा और आपको क्रेडिट भी दे दूँगा। तो यार प्लीज़ आप लोग आपका स्टोरी मुझको इंस्टाग्राम में बताओ और आप लोग टेक्स्ट भी कर सकते हो। तो यार इस वीडियो में बस इतना ही था। जय हिंद, जय Bharat, Vande Mataram and thanks for watching friends. And दोस्तों मैं एक बात और बताना चाहता हूँ, मैं भूल गया था कि यार अब मैं अमेजिंग मूवीज़ परमैन के ऊपर अमेजिंग स्टोरीज और बहुत कुछ मतलब लाना चाहता हूँ। क्या आप लोग चाहते हो कि ये सब आए? और हाँ, इस वीडियो में बस इतना ही था। अब फिर से thanks for watching friends. तो।